नमस्कार दोस्तों, मैं vinay informer आप सभी को स्वागत करता है। दोस्तों, इस वीडियो में health insurance और no claim bonus क्या होता है, no claim bonus कब और कैसे मिलता है, no claim bonus के फायदे के बारे में आपको बताने वाला हूं, इसलिए वीडियो को एंड तक जरूर देखें। देखिए दोस्तों, आज के समय में हर कोई मेडिकल इंश्योरेंस लेना चाहता है और लेना भी चाहिए, यह बहुत ज़रूरी है। किसी को भी नहीं पता सेहत कब खराब हो जाएगा, खास करके बुजुर्ग माता पिता के health insurance अवश्य करा देना चाहिए। दोस्तों, अगर आपने भी health insurance कराया है या करवाने की सोच रहे हैं तो इस इंश्योरेंस में no claim bonus के बारे में जान लेना बहुत ही ज़रूरी है। आखिर no claim bonus होता क्या है? health insurance policy में no claim bonus की बहुत ही बड़ा रोल है। आइए विस्तार से जानते हैं। उससे पहले आपसे मेरा अनुरोध है कि वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दें। दोस्तों, health insurance में no claim bonus दो प्रकार के होता है। पहला क्यूमुलेटिव बोनस, दूसरा डिस्काउंटेड प्रीमियम। इन दोनों को आसान शब्दों में समझते हैं। पहला क्यूमुलेटिव बोनस को समझते हैं। मान लीजिए आपने दस लाख रुपए की health insurance policy लिया है। अगर आपने पूरे एक साल तक कोई भी बिल क्लेम नहीं किया है तो इस पर कंपनी आपको पाँच परसेंट no claim bonus देगा। पाँच परसेंट बोनस जो होगा वह आपके health insurance policy में ऐड कर दिया जाएगा। यानी आपने health insurance policy दस लाख की ली थी, बोनस ऐड हो जाने के बाद आपकी पॉलिसी दस लाख पचास हजार रुपये की हो जाएगी। इसी प्रकार अगले साल भी आपने कोई भी बिल क्लेम नहीं करेंगे तो आपकी health insurance policy में पाँच परसेंट बोनस और ऐड कर दिया जाएगा। इसी तरह आगे भी बोनस ऐड होता रहेगा। तो दोस्तों, क्यूमुलेटिव बोनस क्या है आपको समझ में आ गया होगा। अब दूसरी no claim bonus को जानते हैं, वह क्या है आइए जानते हैं। डिस्काउंट प्रीमियम बोनस, इसे एग्जाम्पल से समझते हैं। मान लीजिए आपने दस लाख रुपए की health insurance policy लिया है, उसमें दस लाख को आपने प्रत्येक साल बीस हजार रुपये की प्रीमियम चुकाते हैं, लेकिन आपने पहली साल प्रीमियम जमा करने के बाद पूरे एक साल तक कोई भी बिल क्लेम नहीं किया तो इस पर कंपनी आपको पाँच परसेंट no claim bonus देगा। इस पाँच परसेंट बोनस को छूट कैसे मिलेगा आइए जानते हैं। जैसे कि पॉलिसी रिन्यूअल के दौरान आपको बीस हज़ार रुपये प्रीमियम चुकाना होता है, लेकिन पाँच परसेंट no claim bonus मिलने पर आपको उन्नीस हज़ार रुपये ही रिन्यूअल प्रीमियम जमा करना पड़ेगा, परंतु इसमें कवरेज राशि वही रहेगा यानी दस लाख। इसमें सिर्फ रिन्यूअल प्रीमियम अमाउंट घटता जाता है। तो दोस्तों, आप ही बताइए दोनों no claim bonus में कौन सी बेहतर है? हालांकि दोनों के बीच में क्यूमुलेटिव बोनस अधिक लोकप्रिय है।
दोस्तों, वीडियो के एंड में बताना चाहूँगा कि सभी health insurance पॉलिसी में no claim bonus नहीं मिलती है। प्रत्येक पॉलिसी को अपने अपने नियम और शर्तें होते हैं, इसलिए इंश्योरेंस पॉलिसी लेने से पहले नियम और शर्तों को एक बार ज़रूर पढ़ें कि इसमें no claim bonus है या नहीं, या no claim bonus कितने परसेंट कंपनी दे रही है। health insurance policy खरीदते समय no claim bonus का खासकर ध्यान रखें, यह सबसे महत्वपूर्ण है। इसलिए जो सबसे अच्छी health insurance policy है उसे ही चुनें। दोस्तों, इसी के साथ वीडियो को समाप्त करता हूं। कैसा लगा मेरा वीडियो कमेंट कर ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। रखिए अपना ख्याल। धन्यवाद।